प्रिय विद्यार्थियों, नमस्कार। जैसा कि आप जानते हैं कि हम कक्षा दसवीं सामाजिक विज्ञान विषय के अध्याय दस स्वतंत्रता आंदोलन में मध्यप्रदेश के योगदान पर विस्तृत चर्चा कर रहे हैं। आज हम मध्यप्रदेश के उन प्रमुख केंद्र स्थलों तथा स्वतंत्रता प्रेमी कार्यकर्ताओं पर विस्तृत बात करेंगे, जिन्होंने राष्ट्रीय आंदोलन में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया। लेकिन इस चर्चा से पहले हम रियासतों के विलीनीकरण आंदोलन पर एक नज़र डालेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि 1942 का भारत छोड़ो आंदोलन स्वतंत्रता के अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में असफल रहा, परंतु इस आंदोलन ने ब्रिटिश सरकार और देशी रियासतों के शासकों को यह आभास करा दिया था कि स्वाधीनता की मांग की लंबे समय तक उपेक्षा नहीं की जा सकती। 1946 में भारत की अंतरिम सरकार बन जाने के बाद रियासतों में उत्तरदायी शासन की मांग ने जोर पकड़ा। रियासतों को यह अधिकार था कि ब्रिटिश सार्वभौमिकता और प्रभुसत्ता समाप्त होने पर वे भारत अथवा पाकिस्तान किसी भी एक अधिराज्य में सम्मिलित हो सकती हैं अथवा अपना स्वतंत्र अस्तित्व बनाए रख सकती हैं। परंतु प्रजामंडलों के आह्वान पर रियासतों की जनता ने उत्तरदायी शासन की मांग के लिए आंदोलन आरंभ कर दिए। यह आंदोलन तभी समाप्त हुए जब रियासतों के शासकों ने विलीनीकरण समझौते पर हस्ताक्षर कर दिए। मध्यप्रदेश का अधिकांश भाग सिंधिया, होलकर तथा राजपूत रियासतदारों के अधीन था। इन सभी रियासतदारों ने विलीनीकरण समझौते पर हस्ताक्षर कर दिए। यद्यपि भोपाल में विलीनीकरण के समर्थन में प्रबल आंदोलन आरंभ हो गया और उन्नीस सौ उनपचास में भोपाल रियासत ने विलीनीकरण को स्वीकार कर लिया। वहीं दूसरी ओर टीकमगढ़ जिले की बम्होरी में रियासती निरंकुश शासन से मुक्ति और लोकप्रिय शासन की स्थापना के लिए आंदोलन की अलग जगा रहे स्वतंत्रता सेनानी नारायण दास खरे को सामंती तत्वों ने मरवा डाला। इस तरह रियासतों के विलीनीकरण का कार्य मध्यप्रदेश में संपन्न हुआ। आइए अब हम मध्यप्रदेश के उन प्रमुख स्थलों पर बात करते हैं जिन्होंने राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन किया। इसमें सबसे पहले हम जबलपुर की बात करते हैं। स्वाधीनता आंदोलन में जबलपुर का योगदान महत्वपूर्ण रहा।
रावर्टसन कॉलेज के छात्र चिदम्बरम पिल्लई तथा उसके साथियों ने यहाँ क्रांतिकारी दल का संगठन किया। पिल्लई इतिहास प्रसिद्ध कामागाटा मारू कांड से संबंधित थे। यहाँ मैं आपको कामागाटा मारू कांड के बारे में बताना चाहूँगी। यह कांड 1914 में घटित हुआ। कामागाटा मारू एक जापानी जहाज़ था, जिसे पंजाब के गुरुदत्त सिंह ने मार्च 1914 में किराए से लिया था। यह जहाज़ 376 यात्रियों को बैठाकर हांगकांग से वैंकूवर, जो कि कनाडा में स्थित है, रवाना हुआ। दो भारतीय क्रांतिकारियों भगवान सिंह तथा बरकतुल्ला भोपाली ने जहाज में जोशीले भाषण देकर यात्रियों को भारत में ब्रिटिश सरकार के खिलाफ बगावत करने के लिए प्रेरित किया। 23 मई 1914 को जहाज वैंकूवर पहुंचा, लेकिन कनाडा के अधिकारियों ने जहाज को उतरने की अनुमति नहीं दी। कनाडा में यात्रियों के अधिकारों से लड़ने हेतु हुसैन रहीम, सोहनलाल पाठक और बलवंत सिंह के नेतृत्व में एक शोर कमेटी अर्थात तटीय समिति गठित की गई। अमेरिका में भगवान सिंह, बरकतुल्ला, रामचंद्र एवं सोहन सिंह के नेतृत्व में आंदोलन चलाया गया। कनाडा सरकार ने इस जहाज को अपनी सीमा से बाहर कर दिया। भारत की ब्रिटिश सरकार ने जहाज को सीधे कलकत्ता लाने का आदेश दिया। यह जहाज जब बंगाल के बजबज बंदरगाह पर पहुंचा, तब यात्रियों एवं पुलिस के मध्य झड़प हुई, जिसमें 18 यात्री मारे गए और शेष 202 यात्रियों को जेल में डाल दिया गया। इस घटना को इतिहास में कामागाटा मारू कांड के नाम से जाना जाता है। सन 1916 एवं 1917 में लोकमान्य तिलक जबलपुर आए। राष्ट्र महात्मा गांधी का भी 1921 में जबलपुर आगमन हुआ। जबलपुर के नागरिकों ने स्वराज निधि कोष के लिए बीस हजार रुपये की राशि भेंट की थी। झंडा सत्याग्रह का प्रारंभ भी जबलपुर से ही हुआ था, जिसके बारे में हमने पिछले वीडियो में चर्चा की थी। इस झंडा सत्याग्रह में यूरोपीय कमिश्नर द्वारा तिरंगे को पैरों से कुचले जाने के परिणाम स्वरूप उत्पन्न हुए तीव्र आक्रोश से आंदोलन आरंभ हो गया। इस घटना के विरोध में जुलूस निकाला गया, जिसमें पंडित सुंदरलाल, श्रीमती सुभद्रा कुमारी चौहान आदि ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। नमक सत्याग्रह के समय सेठ गोविंद दास तथा पंडित द्वारका प्रसाद ने जबलपुर में नमक कानून को तोड़ा। सन 1942 के आंदोलन में भी जबलपुर में हड़ताल रखी गई और जुलूस निकाले गए। सन 1945 में जबलपुर में स्थित भारतीय सिग्नल कोर के जवानों ने बम्बई की रॉयल इंडियन नेवी के विद्रोह की सहानुभूति के पक्ष में हड़ताल की और अपनी बैरकें छोड़कर बड़ा जुलूस निकाला।
इसी तरह इंदौर में भी राजनीतिक चेतना का नया दौर 20वीं शताब्दी के आरंभ से शुरू हुआ। सन 1907 में ज्ञान प्रकाश मंडल स्थापित किया गया, जिसने राष्ट्रीय विचारों के प्रचार का काम आरंभ किया। सन 1918 में हिंदी साहित्य सम्मेलन का अधिवेशन गांधी जी की अध्यक्षता में इंदौर में हुआ। गांधी जी की यात्रा से इंदौर में राष्ट्रीय विचारों को बड़ा बल मिला। कांग्रेस की शाखा की स्थापना इंदौर में सन 1920 में हुई। इंदौर में स्वदेशी वस्तुओं के इस्तेमाल का खूब प्रचार हुआ। कन्हैया लाल खादीवाला ने इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। सन 1930 के सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय इंदौर नगर कांग्रेस कमेटी ने शासन के आदेशों का उल्लंघन करते हुए 30 जुलाई 1930 को एक साथ सात जुलूस निकाले। पुलिस ने बावन व्यक्तियों को गिरफ्तार कर लिया, जिसमें से 21 व्यक्तियों को सजा सुनाई गई। इसी तरह 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के समय में भी इंदौर की जनता ने पूरे जोश के साथ आंदोलन में भाग लिया। बड़ी संख्या में सार्वजनिक सभा, प्रजामंडल, मजदूर संघ, कांग्रेस तथा महिला संगठनों के देशभक्त स्वतंत्रता सेनानी जेलों में बंद कर दिए गए। मई 1946 में प्रजामंडल ने इंदौर के राजा को एक वर्ष की अवधि में उत्तरदायी शासन स्थापित करने का अल्टीमेटम दिया। जनता ने उग्र संघर्ष किया। सितंबर 1947 में इंदौर में उत्तरदायी शासन कायम हुआ। इसी तरह उज्जैन में सार्वजनिक सभा की स्थापना में त्र्यंबक दामोदर पुस्तके का प्रमुख योगदान रहा। उज्जैन में सार्वजनिक सभा तथा राज्य प्रजामंडल उत्तरदायी शासन की निरंतर मांग करती रहीं। साथ ही उज्जैन में राजनीतिक जन जागरण में आनंदी मित्र मंडल, युवराज जनरल लाइब्रेरी, शरद व्याख्यान माला, राष्ट्र श्रृंगार मित्र मंडल, भारत रात्रि पाठशाला, बज़्म अदब तथा सेंट्रल इंडिया मुस्लिम ब्लॉक आदि संस्थाओं ने महत्वपूर्ण योगदान दिया। 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में उज्जैन के कई सेनानियों ने भाग लिया, जिसमें कन्हैया लाल जी मेहता, अवंती लाल जी जैन, श्याम लाल जी मित्तल, गोपाल चौरसिया, मौलाना मसूद अहमद तथा सुंदरलाल श्रीवास्तव आदि प्रमुख थे। 11, 12 और 13 अगस्त 1942 को उज्जैन में प्रदर्शन हुए। सरकारी डाकघर तथा कोठी पैलेस पर धरना एवं प्रदर्शन तथा सत्याग्रह आंदोलन आरंभ हुआ, जिसके विरोध में उज्जैन में सरकार ने कर्फ्यू लगा दिया। पटनी बाजार में स्वदेशी प्रदर्शनकारियों पर निर्मम लाठीचार्ज किया गया, जिसमें कई भारत माता के वीर सपूत घायल हुए। आइए राष्ट्रीय आंदोलन के अगले केंद्र स्थल भोपाल पर बात करते हैं।
भोपाल के मोहम्मद बरकतुल्ला भोपाली ने विदेशों में रहकर स्वतंत्रता के लिए निरंतर संघर्ष किया। काबुल में स्थापित की गई भारत की अंतरिम सरकार में उन्हें प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया था। इसके बारे में विस्तृत चर्चा हम हमारे पिछले वीडियो में कर चुके हैं। सन 1934 में भोपाल में राजनीतिक गतिविधियां आरंभ हुईं। इसी वर्ष शाकिर अली खान ने सुबह वतन उर्दू साप्ताहिक और भोपाल राज्य की हिंदू महासभा ने प्रजा पुकार हिंदी साप्ताहिक समाचार पत्र निकाले। इन समाचार पत्रों के द्वारा अंग्रेजों के अत्याचार तथा तत्कालीन नवाब की प्रजा विरोधी नीति एवं उत्तरदायी शासन की मांग पर बल दिया गया। सुबह वतन के कार्टूनिस्ट एम इरफान थे। एम इरफान अपने कार्टूनों के माध्यम से तत्कालीन नवाब के शासन की रीति नीति पर करारा व्यंग कर सुबह वतन की धार को और अधिक पैना बनाते थे। उनके व्यंग से उत्तेजित होकर नवाब भोपाल ने उन्हें कई बार जेल में डाला। साथ ही इन समाचार पत्रों को ब्रिटिश सरकार के प्रेस एक्ट का भी सामना करना पड़ा। 1938 में भोपाल के हिंदू और मुसलमान नेताओं ने मिलकर प्रजामंडल की स्थापना की। इसी बीच सन उन्नीस सौ उनचालीस में गांधी जी का भोपाल आगमन हुआ। सन 1942 तक आते आते प्रजामंडल बहुत अधिक शक्तिशाली हो गया। सन 1946 में प्रजामंडल एवं भोपाल नवाब के बीच समझौता हो गया। सन 1946 में ही भोपाल नगर में विलीनीकरण के समर्थन में जोर शोर से आंदोलन आरंभ हुआ, जिसमें मास्टर लाल सिंह, डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा, शाकिर अली, सूरजमल जैन, प्रेम श्रीवास्तव आदि की गिरफ्तारियां हुई। महिलाएं भी सैकड़ों की संख्या में मैदान में आ गईं। शासन ने भारी यातनाएं दी। अत्याचारों के विरोध में 22 दिनों तक बाजारों में पूर्ण हड़ताल रही। बरेली, सीहोर, उदयपुरा आदि तहसीलों में आंदोलन आग की तरह फैल गया। उदयपुरा तहसील में बोरास घाट में लोमहर्षक गोलीकांड हुआ, जिसमें तिरंगा हाथ में थाम चार वीर नवयुवक छोटेलाल, धन सिंह, मंगल सिंह तथा विशाल सिंह एक के बाद एक शहीद हो गए। इस घटना से तहलका मच गया। सरदार पटेल ने वीपी मेनन को भोपाल भेजा। प्रजामंडल द्वारा स्थापित मंत्रिमंडल भंग कर दिया गया। अधिकांश बंदियों को सामूहिक रिहाई दे दी गई। नवाब से चार माह तक वार्ता चलने के पश्चात सन उन्नीस सौ उनपचास को भोपाल रियासत केंद्र में विलीन हुई। इसी तरह मध्यप्रदेश का विंध्य क्षेत्र भी राष्ट्रीय आंदोलन का प्रमुख केंद्र रहा। विंध्य क्षेत्र में रीवा राज्य राष्ट्रीय आंदोलन में सबसे आगे रहा। इलाहाबाद के निकट होने के कारण यहाँ आंदोलन की लहर शीघ्रता से पहुंची। सन 1920 के कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन के पश्चात बघेलखंड में कांग्रेस के संगठन का कार्य शुरू हुआ।
सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय रीवा के राष्ट्रीय कार्यकर्ताओं पर अत्याचार किए गए। रीवा में पंडित शंभूनाथ शुक्ल और कप्तान अवधेश प्रताप सिंह प्रमुख कार्यकर्ता थे। सन उन्नीस में राज्य प्रजामंडल का गठन हुआ और छतरपुर में कार्यालय की स्थापना की गई। राजा से उत्तरदायी शासन की मांग की गई। यह मांग उन्नीस में और अधिक तीव्र हो गई। भारत के स्वतंत्र होने के पश्चात विंध्य क्षेत्र की रियासतों ने केंद्रीय सरकार में विलीन होने के संकल्प पत्र पर हस्ताक्षर कर दिए। इसी तरह ग्वालियर रियासत भी स्वतंत्रता आंदोलन का प्रमुख केंद्र बनी रही। ग्वालियर रियासत भिंड से मंदसौर तक फैली हुई थी। यहाँ भी राष्ट्रीय आंदोलन की आग फैल गई। सन 1908 में मुरार में स्वदेशी प्रदर्शनी का आयोजन किया गया। क्रांतिकारियों का तो ग्वालियर गढ़ था। गेंदालाल दीक्षित और चंद्रशेखर आज़ाद अनेक बार ग्वालियर के विभिन्न क्षेत्रों में छुपे रहे। सन 1930 में ग्वालियर में विदेशी वस्त्र बहिष्कार संस्था बनाई गई। विदेशों से हथियार प्राप्त कर क्रांतिकारियों तक पहुंचाने के संबंध में सन 1932 में ग्वालियर गोवा षड्यंत्र कांड हुआ। इस संबंध में जिन लोगों को दंडित किया गया उनमें बालकृष्ण शर्मा, गिरधारी लाल, रामचंद्र सरवटे, स्टीफन जोसेफ प्रमुख थे। सन उन्नीस में राजनीतिक कारणों के लिए ग्वालियर राज्य सार्वजनिक सभा ने कार्य आरंभ किया। इस सभा ने राजा से उत्तरदायी शासन की मांग की। सन 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन का सार्वजनिक सभा ने समर्थन किया तथा विशाल प्रदर्शन और हड़तालें की। सन 1940 में ग्वालियर राज्य का शिवपुरी शहर कांग्रेस का केंद्र बन गया था। व्यक्तिगत सत्याग्रहों के लिए शिवपुरी के विश्वनाथ गुप्ता को दो वर्ष की सजा दी गई। इन प्रमुख स्थानों के अतिरिक्त मध्य प्रदेश के अनेक छोटे बड़े नगरों और कस्बों में राष्ट्रीय आंदोलन तीव्रता से फैला। इसमें सर्वाधिक उल्लेखनीय है धमतरी, मंडला, दमोह, नरसिंहपुर, झाबुआ, धार, मंदसौर, भानपुरा, गढ़ाकोटा, डिंडोरी, डोंगरगांव, छिंदवाड़ा, प्रभातपट्टन, नाहिया, घोड़ा डोंगरी, सागर, टीकमगढ़, ओरछा, रतलाम, विदिशा, कुरवाई इत्यादि। इस तरह स्पष्ट होता है कि मध्य प्रदेश के अनेक छोटे बड़े स्थानों पर स्वतंत्रता आंदोलन से संबंधित साक्ष्य यत्र तत्र बिखरे पड़े हैं। इस छोटे से वीडियो द्वारा उन्हें समेट पाना संभव नहीं है, इसलिए यहाँ कुछ क्षेत्रों अथवा केंद्रों पर ही प्रकाश डाला गया है। लेकिन मैं उम्मीद करती हूँ कि इन प्रमुख केंद्र स्थलों का इतिहास जानकर निश्चित ही आप देशभक्ति और राष्ट्र प्रेम की भावना से गदगद हो गए होंगे।